नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इज गोल्ड में आपका मैं स्वागत करता हूँ। देखिए, एक नया हम मोबाइल पे आपको कार्यक्रम शुरू कर रहे हैं। इसका शीर्षक है सत्य घटना। सत्य घटना के अंदर आपको जो भी बात हम बताएंगे वो हमारे जीवन में अथवा किसी के जीवन की बिल्कुल सत्य घटना होगी। आज मैं शुरुआत कर रहा हूँ और आप सबसे अनुरोध करता हूँ कि वीडियो को सब्सक्राइब करें। मैं आज आपको उन्नीस सौ बासठ की बात बता रहा हूँ। मैं गांव में रहता था, जसवंतगढ़, जहां मैं वीडियो के नीचे नाम देता था। बहुत कम आबादी का छोटा सा गांव, मेरा जन्म स्थान। तो सड़क के, कच्ची सड़क थी, साइड के अंदर एक होटल जिसमें चाय बना करती थी और रामू जी हमारे गांव के, वो चाय बनाते थे। तो उस वक्त फेमस था कि रामू जी की चाय। और मासी के बड़े एक मौसी थी बस स्टैंड पे, कन्हैयों की बुढ़ी दादी अम्मा, वो पकोड़े बहुत बढ़िया बनाते थे। रामू की चाय और मौसी के बड़े और साईं के पेड़े। एक साईं ठेला लेकर के सुजानगढ़ से आता था और इतने लंबे लंबे पेड़े मिठाई के, चार चार आने के अंदर, आठ आठ आने में, आहा, दो में पेट भर जाता था। तो ये घटना मैं आपको जो बता रहा हूँ, मैं रामू जी की होटल पे बैठा करता था। कुछ मुझको भी शौक लग गया था, जो वो गांजा पीते तो एक आध सुट्टा में भी खेच लेता, गप्पे करते रहते हैं। तो बातों में कहा रामू जी ने मुझसे कि आज हमारे गुरु आ रहे हैं। मैंने कहा वो कहाँ से आ रहे हैं? कि वो सांगली से आ रहे हैं, सीकर के पास सांगली, वहाँ से वो आ रहे हैं।
मैंने कहा, कौन सी बस से आएँगे? तो बस से नहीं आएँगे। उनको एम्बेसडर कार एक सेठ ने दे रखी है, ड्राइवर दे रखा है, और जितने पेट्रोल पंप हैं उनको कह रखा है कि इसके अंदर पेट्रोल भर दें, इनसे कभी पैसे नहीं लें, हम अदा करेंगे। वो सेठ ही अदा करता है। बड़े चमत्कारी संत हैं वो। मैंने कहा, कितनी देर में आएँगे? कहते बस आने को ही हैं। उस वक्त कोई फ़ोन नहीं थे, वैसे ही किसी से कहला दिया था कि भाई हम तीन बजे करीब आएँगे। तो हम बैठे रहे, हमारे कौन सा काम था। एक और जिज्ञासा बढ़ गई कि ऐसे संत आ रहे हैं, बड़े वो चमत्कारी किससे सुना रहे थे उनके। इतने में ही उनकी कार आई। तो वो कार की पिछली सीट पे बैठे हुए थे आगे ड्राइवर और कोई नहीं। तो ड्राइवर ने उतर के कार का किवाड़ खोला। उनके हाथ के अंदर चिलम थी गांजे की। तो रामू जी उतर के चिलम हाथ में लेके उनको हाथ प्रणाम करके, हमने भी प्रणाम किया, सभी ने प्रणाम। आसन बिछाया गया उनके बैठने के लिए, उनको बिठाया आसन पे और चिलम भरी गई। दो तीन चिलम उन्होंने लगातार पी। फिर कहा, रामू चाय बना। तो हम सबने चाय पी। फिर कहा कि आज सत्संग है, हाँ तो चलो सत्संग वाले के यहाँ देख कर आते हैं, थोड़ा घूम के आते हैं, पैदल ही चलते हैं, पास में ही हमारे गांव के एक ब्राह्मण, उनके यहाँ सत्संग थी, वो भी उनका भक्त था, तो उन्होंने निमंत्रित किया था। तो कानों के अंदर कुंडल थे उनके, भगवा कपड़े थे, हाथ में कड़ा था, लंबा चिमटा था। तो जैसे ही हम उठ के वहाँ से दस कदम आगे बढ़े तो इतनी चौड़ी सड़क नहीं थी, एक गाय के बछड़ा था या बछिया थी, वो मरी पड़ी थी। सुबह सात बजे से वो मरी हुई थी। तो पंचायत के अंदर कहला दिया था कि भाई इसको उठाया जाए। गाँव में पंचायती होती थी तो उस वक़्त इतने साधन नहीं थे, तो कोई बैलगाड़ी या कोई साधन लेके रस्सी से बाँध के खींच के इस तरह का उस वक़्त सिस्टम था। तो हम जब उसके पास से जाने लगे तो उन्होंने रुक के कहा, ये बदबू किसकी है? महाराज, मैंने कहा, महाराज ये बच्चिया सुबह की मरी पड़ी है, अभी उठाई नहीं है, इधर से निकल चले। कि नहीं, हम जिधर से जाएं हमारे रास्ते में कोई आए, हम ऐसा नहीं करें, हम इसके पास से ही जाएंगे। ज़बरदस्ती तुमने मार रखी है इसको। हम हक्के बक्के रह गए, हम क्या कहें। तो हम उनके पीछे पीछे, बदबू आ रही, वो आगे आगे। तो उन्होंने बच्चिया के पास आके खड़े हो करके हम सब हतप्रभ होके देख रहे, कहा कि क्यों पड़ी है, अभी तो तेरे बहुत काम करने हैं तुझे, हैं, बछड़े पैदा करने हैं, क्यों पड़ी है, मेरे रास्ते में क्यों आई है तू, उठ। और उन्होंने मेरे देखते देखते, हमारे देखते देखते उसका कान पकड़ा कर उठ। जैसे ही कान पकड़ा और वो बच्चिया उठ करके दौड़ने लग गई। ये मैंने अपनी आंखों से उनका चमत्कार देखा, बदबू गायब एक मिनट के अंदर। और हमने उनको ससम्मान जो सत्संग थी उनमें अगले दिन उनको विदाई करी सुबह। तो अगले दिन उस बच्चिया को देखा, वो बिल्कुल तंदुरुस्त, मतलब कुछ भी नहीं, जबकि उसमें बदबू पैदा हो गई और हकीकत के अंदर वो मर गई और गांव के कई लोगों ने कन्फर्म कर दिया। तो ये पहला चमत्कार मैंने उस सांगली वाले बाबा का देखा। तो मैंने कहा, बाबा दो मिनट हम बात करेंगे। हाँ बेटा बोलो, क्या करना है? उनकी उम्र लगभग उस वक्त, साधु की कोई उम्र का पता नहीं चलता, लेकिन साठ सत्तर अस्सी साल के होंगे।
मैंने कहा, बाबा, ये तो मरी हुई बच्चिया थी आपने। नहीं, किसने कहा मरी हुई थी? कोई नहीं मरता है। हम कैसे मरने देंगे? हमारे सामने कोई कैसे मर जाएगा? हुँ? कोई मरता नहीं है, अमर रहते हैं सब। वो सो रही थी, मैंने उठा दिया उसको, कुछ नहीं, मस्त रहो। तो हमने उनके साथ दो सुट्टे खींचे। वो बड़े प्रसन्न होते थे और एक चिलम ठंडी होती, दूसरी भर लेते, दूसरी ठंडी होती। ड्राइवर का यही काम था, जगह जगह गाड़ी रोक के चिलम भर के देना। मैं समझता हूँ कि कोई पार नहीं, दिन भर में पाव भर गांजा पीते या कितना पीते, ईश्वर जानता है। फिर कहा, बेटा कभी हमारे स्थान पे आओ, वहाँ एक दो दिन रहो। उनका बाबा ज़रूर आएँगे। तो ये मैंने अपनी आँखों से पहला चमत्कार अलख निरंजन सांगली के बाबा का। अब वो किस संप्रदाय से थे मैं इतना नहीं जानता। कानों में कुंडल थे, भगवा कपड़े थे और गांजा पीते थे। और देखते देखते ही मृत बच्चिया को उन्होंने जीवित कर दिया। ये बिल्कुल सत्य घटना है। तो अंत में मैं अपनी बात को समाप्त करने के पहले दो शब्द आपसे कहना चाहता हूँ कि आपके घर पे, आपको रास्ते में, आपको जहाँ कहीं भी कोई भी साधु या संत अगर कोई मिलते हैं तो आप उनका आदर चाहे ना करें, कोई बात नहीं, कोई आदर करने की ज़रूरत नहीं, हाथ जोड़ने की ज़रूरत नहीं, पाँव पड़ने की ज़रूरत नहीं, लेकिन किसी का अनादर ना करें, क्योंकि इनके अंदर ही इतनी शक्तियाँ छुपी हुई होती है कि आज भी लोग याद करते हैं। तो आज इतना ही सत्य घटना में, और फिर मैं आपको और सुनाऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दें, वीडियो सब्सक्राइब करें और संतों का सम्मान ही करें अगर करें तो निराधार मतलब उनकी अवज्ञा या उनको कुछ गलत करना ये ठीक नहीं। चुपचाप अपने रास्ते निकल जाओ। आपको कौन कहता है कि आप पाँव पड़ो? वो भी नहीं कहते हैं। तो इसलिए पता नहीं किस रूप के अंदर, क्या जाने किस भेष में बाबा मिल जाए भगवान रे। बड़े प्यार से मिलना सबसे दुनिया में इंसान रे। क्या जाने किस भेष में बाबा मिल जाए भगवान रे।